हिमाचिल के नगरोटा वगवा रेल्वे स्टेशन से मात्र 800 मिटर की दूरी पर एक अग्यात वेक्टी की अधजली लाश मिलने से इलाखे में संसनी फैल गई लाश की अभी तक शिनाकत नहीं हो पाई है लेकिन प्रतम दिश्टता इसी बिखारी के रूप में देखा जा रहा है मोके पर पहुँची कांगडा रेल्वे पुलिस वारदात की जाच में जुट गई है आपको बता दे कि पुलिस को मामले की सुचना स्थानिये गेट मैन भुविंदर द्वारा आज प्राते साड़े साथ बजे दी गई जिसके फोरण बाद थाना प्रभारी इंस्पेक्टर दिनेश कुमार के नितितू में रेल्वे पुलिस का एक बड़ा दल मोके पर पहुँचा पुलिस का माना है कि हाथसा स्वयम जलने अथवा शरारत के रूप में जलाने का हुआ है अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पुलिस को फोरेंसिक टीम और पोस्ट मार्टम की रिपोर्ट का इंतजार है बरहा लाश की स्तिती को देख कर हर कोई विचलित है मृतिक के शरीर का उपरी हिस्सा पूरी तरह से सुरक्षित है तथा टांगो अथवा कमर का हिस्सा बिल्कुल जलकर राख हो चुका है कांगडा से समाधाता दोलाच चोहान की रिपोर्ट सारा का सारा उसे साहे ही है है अभी तो इसके बोलना जटो हमें क्योंकि इससे स्ट्रगल वाले बात कुछ नहीं लग रहा है कि इसका सारा का सारा समान इवन जो है चोटी से चोटी चीज भी जो है वो बॉड़ी पे ही है तो इस पर अभी देखते हैं एक्सपर्स फरेंसिक टीम मॉक्के बे बुलाई है और पॉस्टमार्टम के बाद कैसी स्थिदी रहती है उसके बाद ही कुछ जागे की कारवी की कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें एंड़ने वाल